अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग। आज की वीडियो में है so Telangana schools and colleges reopening के रिगार्डिंग बात करेंगे। एंड then जो 10th के स्टूडेंट्स हैं उन लोगों का है सो academic calendar release हुआ 2020-21 टू 2020-22 का, उसके बारे में भी अपन डिटेल में देखेंगे। एंड then रही बात इंटरमीडिएट के फ़र्स्ट ईयर के एग्ज़ाम्स है सो October 4 से होने वाले हैं, तो उसके बारे में भी अपन डिटेल में देखेंगे। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो लास्ट तक देखिए ताकि आपको पूरी समझ में आए। और वीडियो शुरू करने से पहले जो भी नए हजरात हैं आप सभी से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाइए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि वो लोगों को भी मज़ीद इन्फॉर्मेटिव अपडेट मिल सके। जैसे कि क्या है बोले तो तेलंगाना में है सो सितंबर फर्स्ट से स्कूल्स एंड कॉलेजेस रीओपन कर दिए, तो वहाँ पे क्या है बोले तो कई सारे स्कूल्स में है सो कॉलेजेस में स्टूडेंट्स अटेंड नहीं कर रहे। क्यों बोले तो पेरेंट्स है सो कोविड नाइन्टीन के डर के कारण अपने बच्चों को क्या है थर्ड वेव के डर के कारण स्कूल्स और कॉलेजेस को नहीं भेज रहे। क्यों बोले तो ज़्यादा से ज़्यादा ये लोग ऑनलाइन क्लासेस पे शिफ्ट हो रहे। तो ये यहाँ पे क्या है बोले तो मसला हाई कोर्ट वाले भी तेलंगाना गवर्नमेंट को बोले कि आप लोग ऑनलाइन क्लासेस लेने की कोशिश करो या फिर आप प्रिकॉशंस लो। क्यों बोले तो थर्ड वेव जो आने वाला है बहुत डेंजर रहेगा बोल के, तो उसके डर के कारण क्या है पेरेंट्स है ना बच्चों को है ना फिज़िकल क्लासेस अटेंड करने नहीं दे रहे। क्यों बोले तो अटेंडेंस परसेंटेज निकाले तो ऑन ऑफलाइन क्लासेस का बहुत ही कम है। तो ये माने में क्या है बोले तो पब्लिक भी क्या है डर रही थर्ड वेव आने के कारण। क्यों बोले तो डरना भी चाहिए, जैसा कि कैसा है बोले तो अब एक को आया तो पूरी फैमिली अफेक्ट करना ये सही नहीं है ना। तो ऑनलाइन क्लासेस इफ़ेक्टिव भी नहीं है, मगर स्टूडेंट्स को जाके सैनिटाइज़र मास्क वगैरह लेके जाके प्रिकॉशंस लेके डिस्टेंस मेंटेन कर लेते क्लासेस अटेंड करना चाहिए। क्यों बोले तो एजुकेशन डिपार्टमेंट क्या है दो साल से बहुत बच्चों के नॉलेज है सो डिले हो गई, खाली बच्चे क्या है गेमों में शिफ्ट हो गए, जैसा कि पबजी ऑनलाइन क्लासेस के उसमें क्या कर रहे हैं ऑन करके साइड में कर देके गेम्स खेल रहे बोल के भी अपडेट आ रही। तो क्या है मालूम अपने को प्रिकॉशंस लेना है और मूव ऑन होना है। क्यों बोले तो अगर अपन ऐसे ही करते रहे बोले तो बेकार है। तो आप सभी से ये है कि हो सके तो क्लासेस अटेंड करने की कोशिश करिए, नहीं हो सके तो ऑनलाइन भी कर सकते, सर ज़बरदस्ती नहीं है। तो आपका राय क्या है मुझे कमेंट करके बताइए। एंड then रही बात टी एस के 10th क्लास के 2021 टू 2022 का academic calendar release हुआ, उसके अंदर ये लोग है सो 213 क्लासेस लेंगे बोल के डिसाइड करें। उसके अंदर 47 है सो आपको ऑनलाइन क्लासेस रहेंगे एंड then offline classes है सो 166 डेज रहेंगे। उसके अंदर जैसा कि आप सभी को मालूम है कि सितंबर फर्स्ट से क्लासेस स्टार्ट हो गए आपके जो है सो October फिफ्थ से एफ ए वन रहेंगे, देन फरवरी में है सो आपको एफ ए टू रहेगा, फिर देन दिसंबर में एस ए वन, फिर अप्रैल में एस ए टू, फिर देन उसके अंदर मार्च में आपके फाइनल एग्ज़ाम्स रहेंगे, फिर देन उसके अंदर अप्रैल ट्वेंटी थ्री से लेके आपको जुलाई की जून की फोर्टीन तक आपको समर हॉलीडेज़ रहेंगे। इसके अंदर बीच में क्या है, आपको दशहरा, क्रिसमस, संक्रांति के हॉलीडेज़ मिल रहे तो आपको क्लासेस तो अटेंड करना है तो देन आपको टाइम टेबल रिलीज़ हो गया। अब गवर्नमेंट देखना ये तो रिलीज़ करिए, अब इसके ऊपर कितना फॉलो करेंगे। क्यों बोले तो अगर थर्ड वेव आ गया बोले तो आपके फिज़िकल क्लासेस बंद हो के ऑनलाइन में हो जाता तो इसके अंदर अप एंड डाउन्स आ सकते हैं। मगर ये तो गवर्नमेंट अजम्पशन करके आपको जो है सो एजुकेशन डिपार्टमेंट वाले हैं सो two thousand twenty twenty one to twenty twenty two का प्लान रिलीज़ करे तो आप ये प्लान को फॉलो करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को भी मालूम होए कि क्लासेस चल रहे और एग्ज़ाम्स होने वाले। रही बात इंटर फ़र्स्ट ईयर के रिगार्डिंग एग्ज़ाम्स की, अक्टूबर फोर से अपडेट आ रही तो कई सारे स्टूडेंट्स क्या है परेशान है कि अक्टूबर फोर से एग्ज़ाम्स लेंगे और वो लोग बार बार कॉल करके मुझे ये भी बोल रहे, सर अक्टूबर फोर से इंटर फ़र्स्ट ईयर के एग्ज़ाम्स होंगे या नहीं होंगे, आप उसके ऊपर वीडियो बनाइए। क्यों बोले तो कॉलेज में भी बोल रहे कि आपको फिफ्टीन डेज़ बिफोर मालूम होएगा एंड देन आपको fifteen days before paper pattern भी मालूम होएगा। क्यों बोले तो तीन घंटे का एग्ज़ाम नहीं रहेगा, वन एंड हाफ आवर का एग्ज़ाम रहेगा। तो वो चीज़ पॉइंट ऑफ व्यू रखते हुए अपने को यहाँ पे अभी तो कुछ भी अपडेट नहीं है, ये पेपर्स में आर्टिकल्स आ रहे, government is planning to conduct बोल के अक्टूबर फोर से। क्यों बोले तो कोविड नाइन्टीन स्टार्ट हो गया तो प्रॉब्लम होती ना बोल के अक्टूबर फोर से है सो ये इन लोगों के फेस्टिवल के बाद में एग्ज़ाम्स रखेंगे बोल के स्टार्ट सोचे। तो अभी आपको एक महीना है, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर लिए तो भी आप लोग ईज़िली प्रिपेयर हो सकते हैं। अगर आपको डर हो रहा है बोले तो आप मेरे ज्वाइन कर सकते हैं, मैं भी इंटरमीडिएट कुछ क्लासेस दे दूँ, आप है ना, मैं आपको गाइड कर सकता हूँ। और यहाँ पे क्यों एग्ज़ाम्स लेना चाह रहे बोले तो अब जैसा कि टेंथ क्लास के बच्चों को वो लोग ऑलरेडी प्रमोट कर दिए तो उन लोगों को क्या बेसिस पे मार्क्स देना बोल के कंफ्यूज है वहाँ पे। तो इसलिए एग्ज़ाम्स के बारे में बार बार लेते लेते बोल के सविता इंद्रा रेड्डी मैडम मीडिया में भी आके कुछ दिन पहले क्लियरली मेंशन कर दिए कि इंटर फ़र्स्ट ईयर को कंपलसरी एग्ज़ाम्स होने वाले हैं। तो इट मीन्स आपको अक्टूबर होने दो या नवंबर होने दो, आप लोग के एग्ज़ाम्स तो होने वाले हैं। तो प्रिपरेशन जारी रखिए। और कई सारे बच्चे ये बोल रहे कि सर अगर सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम लेना था तो फ़र्स्ट ईयर का क्यों प्रिपरेशन कराए, सॉरी फ़र्स्ट ईयर का एग्ज़ाम लेना था तो सेकेंड ईयर का क्यों प्रिपरेशन करवाए। फिर अभी कॉलेज में भी सेकेंड ईयर का ही पढ़ा रहे, अब वो बोल रहे कि फिफ्टीन डेज़ बिफोर है सो आपको हम जो पढ़ाएंगे एग्ज़ाम्स के रिगार्डिंग, तो ये बिल्कुल गलत है। अब देखना कैसा है क्या है, अब गवर्नमेंट भी ये सोच रही बोले तो हम क्या बेसिस पे मार्क्स देंगे, क्यों बोले तो अब बच्चों का एजुकेशन परफॉर्मेंस नहीं मालूम, क्यों बोले तो टेंथ में तो सबको अच्छे से अच्छे मार्क्स आए और फ्यूचर में क्या है बोले तो जॉब्स को प्रॉब्लम होती, इसलिए हम लोग को एग्ज़ाम्स लेना ज़रूरी है बोल के ऑफिशियल्स अपडेट दे रहे हैं। हम एग्ज़ाम्स लेंगे तो उन लोगों को फ्यूचर में क्या है बोले तो जॉब्स में प्रॉब्लम नहीं होना, अगर फिर से प्रमोट कर दिए तो वो लोगों को जॉब्स में प्रॉब्लम होएगी बोल के सोच के एग्ज़ाम्स ले रहे हैं। एंड then रही बात कई सारे न्यूज़ में ये भी अपडेट आ रहा है कि as an improvement type exam रहेगा बोल के जो बच्चे लिखना चाह रहे हैं उनला लिख सकते हैं, या फिर कई सारे न्यूज़ में ये भी अपडेट आ रहा है कि खाली ये जो है सो पूरों को एग्ज़ाम्स लिखना है, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इम्प्रूवमेंट वालों को। क्यों बोले तो thirty five to forty percent आप लोगों को जो है सो मार्क्स दिए, अगर जो भी उसमें अनसेटिस्फाई है वो लोग है सो इम्प्रूवमेंट एग्ज़ाम लिख सकते हैं बोल के। तो अब रही बात अपने को ये देखना है कि क्या है, कैसा अपडेट, अभी तो अपने को कुछ भी नहीं मालूम। जैसा भी बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट से ऑफिशियल अपडेट आई मैं मेरे चैनल पे अपलोड करूँगा, तो आप स्टे ट्यून रहिए। अगर कुछ भी टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए इंटरमीडिएट के रिगार्डिंग इंशाल्लाह बनाने की कोशिश करूँगा। तो ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ओवरऑल मैटर क्या है बोले तो 10th के एग्ज़ाम्स का टाइम टेबल आ गया। एंड then रही बात इंटर के एग्ज़ाम्स अक्टूबर फोर से है बोल के अपडेट आई, न्यूज़ में आर्टिकल आया, बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट प्लानिंग कर रहे, अभी ऑफिशियल नहीं आया, ठीक है। जैसा भी ऑफिशियल आएगा मैं मेरे चैनल पे अपडेट करूँगा, स्टे ट्यून रहिए। और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आपकी राय क्या है स्कूल्स एंड कॉलेजेस से रीओपनिंग के रिगार्डिंग और intermediate first year second year exams के रिगार्डिंग कमेंट करके बताइए। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छी दिखी तो लाइक करिए। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।